अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि जब भी हम कहीं फ़ोन मिलाते हैं, अगर सामने वाला हिंदी में बात कर रहा है, तब तो हम उससे घंटों बात कर लेते हैं। लेकिन अगर सामने वाला इंग्लिश में बात करना शुरू कर दे तो हम थोड़ा नर्वस हो जाते हैं। समझ ही नहीं आता कि बात क्या करें। लेकिन अब बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप फ़ोन पे अलग अलग सिचुएशंस में, यानी अलग अलग परिस्थितियों में इंग्लिश में बात कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, जिससे कि एक भी चीज़ आपसे छूटे नहीं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं दो दोस्तों के बीच होने वाली बातचीत, यानी कॉन्वर्सेशन बिटवीन टू फ्रेंड्स। आप लोग अपने दोस्तों से तो फ़ोन पे हिंदी में बात करते ही होंगे, लेकिन आज हम सीखेंगे कि आप इंग्लिश में अपने फ्रेंड से बात कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम दो फ्रेंड्स मान लेते हैं, रिया और नेहा। देखते हैं कि उनके बीच में क्या बातचीत होती है। पहले रिया बोलेगी, हेलो नेहा। फिर नेहा बोलेगी, हाय रिया, कैसी हो? यानी hi Riya, how are you. अब रिया बोलेगी, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? यानी I am fine, how are you. अब नेहा बोलेगी, मैं भी ठीक हूँ और क्या कर रही हो? यानी I am also fine and what are you doing. मैं भी ठीक हूँ यानी I am also fine और क्या कर रही हो यानी and what are you doing. अब रिया बोलेगी, कुछ खास नहीं, यानी नथिंग स्पेशल। कुछ खास नहीं, नथिंग स्पेशल। अब नेहा बोलेगी, क्या हम कहीं घूमने चले? यानी shall we go out somewhere. क्या हम कहीं घूमने चले? Shall we go out somewhere. अब रिया बोलेगी, हाँ क्यों नहीं, चलो मॉल चलते हैं। यानी yes why not, let's go to the mall. हाँ क्यों नहीं, यस why not, चलो मॉल चलते हैं। Let's go to the mall. अब नेहा बोलेगी, ठीक है तो फिर मैं तुम्हें कहाँ मिलूं? यानी okay where should I meet you then.
अब रिया कहेगी, पार्क में शाम के पाँच बजे, यानी in the park at five P M. अब नेहा बोलेगी, मिलते हैं फिर, bye, see you then, bye. अब रिया बोलेगी, ठीक है, बाय, ओके बाय। ये एक छोटी सी बातचीत थी दो दोस्तों के बीच। तो इस तरीके से आप अपने दोस्तों के साथ फ़ोन पे इंग्लिश में बात कर सकते हैं। अब देखते हैं दूसरी टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन। इसमें राहुल हैं जो प्रिया से बात करना चाहते हैं, लेकिन इत्तेफाक से प्रिया घर पे नहीं है, तो वो बात करते हैं प्रिया की मम्मी से। ये बातचीत है राहुल और प्रिया की मदर के बीच में। यानी जब आप किसी को कहीं फ़ोन मिलाते हैं और उस समय वो जना मौजूद नहीं है, यानी उपलब्ध नहीं है, तो उस situation में आप सामने वाले से इंग्लिश में बात कैसे करेंगे? पहले राहुल बोलेगा हेलो, फिर प्रिया की मदर बोलेंगी हेलो कौन है, यानी हेलो हु इज दिस, कौन है, हु इज दिस. अब राहुल बोलेगा हेलो मैं राहुल बोल रहा हूँ, यानी हेलो दिस इज राहुल, मैं राहुल बोल रहा हूँ, दिस इज राहुल. अगर सामने से कोई जवाब नहीं आता तो राहुल फिर से बोल सकता है कि क्या आप मुझे सुन सकते हो, यानी कैन यू हियर मी, क्या आप मुझे सुन सकते हो, कैन यू हियर मी. अगर प्रिया की मम्मी राहुल को ठीक से नहीं सुन पा रही तो वो बोल सकती है नहीं मैं आपको नहीं सुन पा रही हूँ, यानी no I can't hear you, मैं आपको नहीं सुन पा रही हूँ, आई कांट हियर यू. अगर उनको आवाज़ आ रही है तो वो बोलेंगी हाँ मैं आपको सुन सकती हूँ, यानी yes I can hear you, हाँ मैं आपको सुन सकती हूँ, yes I can hear you. अब वहां से राहुल बोलेगा कि क्या मैं प्रिया से बात कर सकता हूँ, यानी may I talk to Priya, क्या मैं प्रिया से बात कर सकता हूँ, may I talk to Priya. वहां से प्रिया की मम्मी बोलेंगी मैं प्रिया की मम्मी बोल रही हूँ, प्रिया घर पे नहीं है, कुछ देर बाद कॉल कर लें, यानी I am Priya's mother, Priya is not at home, please call after some time.
अब राहुल को पता चल गया है कि प्रिया घर पे नहीं है, यानी वो प्रिया की मम्मी से बात कर रहा है। तो वो सबसे पहले प्रिया की मम्मी को ग्रीट करेगा, यानी उनका अभिवादन करेगा। तो वो बोलेगा, नमस्ते आंटी। जैसे ही वो आए उससे कहना कि मुझसे बात कर ले, यानी नमस्ते aunty, could you please ask her to call me as soon as she is back. अब वहां से प्रिया की मम्मी बोलेंगी, ठीक है, मैं उससे कह दूंगी कि आपको कॉल कर ले, यानी okay, I will ask her to call you up. अब राहुल बोलेगा, ठीक है, thank you aunty, bye. Okay, thank you aunty, bye. अब प्रिया की मम्मी बोलेंगी, ओके बाय बेटा, ओके बाय बेटा। अगर आप किसी को काफ़ी टाइम से कॉल कर रहे हो और वो बंदा आपका फ़ोन नहीं उठा रहा, तो उस परिस्थिति में यानी उस situation में आप इंग्लिश में कैसे बात करेंगे? आप बोल सकते हैं कि तुम फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो, यानी why are you not picking up the phone. तुम फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो, why are you not picking up the phone. आप किसी दूसरे बंदे को भी फ़ोन करके बोल सकते हो कि वो मेरा फ़ोन नहीं उठा रही है, यानी ही और शी जो भी है is not picking up my call. अगर आपको सामने वाले को होल्ड पर रखना है तो उस परिस्थिति में आप बोल सकते हैं कि क्या मैं आपको होल्ड पर रख सकती हूँ या क्या मैं आपको होल्ड पर रख सकता हूँ, तो दोनों को ही इंग्लिश में कहेंगे may I put you on hold. या आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि क्या आप जरा एक मिनट रुकेंगे, यानी will you please hold on for a minute. अगर आपको ये दोनों थोड़े मुश्किल लग रहे हैं तो आप सिंपली ये भी बोल सकते हैं कि कृपया होल्ड करें, यानी प्लीज होल्ड ऑन। चलिए अब देखते हैं कि अगर किसी का रॉन्ग नंबर लग जाता है तो उस परिस्थिति में आप उससे इंग्लिश में कैसे बात करेंगे। अगर किसी अनजान व्यक्ति का फ़ोन आता है तो आप पूछ सकते हैं कि आप किससे बात करना चाहते हैं, यानी who would you like to talk to.
आप बोल सकते हैं कि लगता है आपने गलत नंबर डायल किया है, यानी I think you have dial the wrong number. अगर आपको ये थोड़ा मुश्किल लगता है तो आप सिंपली ये भी बोल सकते हैं कि यह गलत नंबर है, यानी इट्स रॉन्ग नंबर. अगर आपके पास किसी का फ़ोन आता है और आप उस टाइम पे थोड़े बिजी होते हैं तो उस situation में आप बोल सकते हैं कि मैं अभी बिजी हूँ, क्या मैं आपको बाद में कॉल कर सकता हूँ, यानी I am busy right now, can I call you back later. आप सिंपली ये भी बोल सकते हैं कि मैं बाद में कॉल करूँगा या मैं बाद में कॉल करूँगी, तो दोनों को ही इंग्लिश में कहेंगे I will call back later. अब देखते हैं कि फ़ोन पर बातचीत खत्म कैसे करें। आपने किसी से इतनी देर बात की, आप ऐसे ही तो उसका फ़ोन नहीं रख सकते, वरना सामने वाले पे गलत इंप्रेशन पड़ेगा। वो कहेगा यार क्या अजीब इंसान है, ऐसे ही फ़ोन रख दिया। आपको कुछ तो बोलना पड़ेगा। तो आप बोल सकते हैं कि ओके बाय, आपसे बात करके अच्छा लगा, यानी okay bye, it was nice talking to you. या आप सीधे सीधे ये भी बोल सकते हैं कि कॉल करने के लिए शुक्रिया, यानी थैंक यू फॉर कॉलिंग. तो इस तरीके से आप अलग-अलग सिचुएशंस में यानी अलग-अलग परिस्थितियों में फ़ोन पे इंग्लिश में बात कर सकते हैं। और अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज फेसबुक या इंस्टाग्राम दोनों पर ही मैं हूँ, वहाँ पर भी आप मुझे मैसेज करके अपनी प्रॉब्लम पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, वीडियो को सभी के साथ शेयर ज़रूर कर देना जिससे कि बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके।